हलो इस्टुटेंट से नेक्शनम डिसास करेंगे एक्जाम्पल नम्मर टू क्या किया रहा है यूज मैट्रिक्स मैथड टू शो डैट सिस्टम ऑफ इक्वेशन जो गिविन है वो क्या है इनकंसिस्टेंट यह प्रूफ करना कैसे करेंगे देखो सबसे पहले ए बना हो 1236 फिर एक्स लिखो एक्स और य फिर बी लिखो जो किया फाइफ एट ठीक है यहां तक समझ में आ गया है सबको बिल्कुल जर अब सुनना यहां पर जो वैल्यू दे रख्की है आपको a x और बी ठीक है इसके लिए आपको क्या कंडिशन करनी पड़ेगी इसके लिए हमको यह कंडिशन करनी पड़ेगी सबसे पहले तो एका डिटर्मेंट निकालना पड़ेगा तो निकालो पढ़िए डिर्मिनट वन दू त्री 6 6 6 6 6 6 67 कितना वह जीरो हमेशा यात रखो ज जाले को फेक्टर निकालो ए वन वर यह गया यह गया शिक्स फिर ए वन टू फिर ए टू वन फिर ए टू टू ठीक है अब क्या करना है आपको एड़ जॉइंट ऑफ ए लिखना है कैसे लिखते हैं अड़ आफे सिक्स माइनस टू माइनस थ्री और वन यहां तक किलियर है अब हमें क्या निकालना है एड़ जॉइंट ऑफ ए को मल्टिप्लाय करना है बी से कर दो सिक्स माइनस टू फाइनस थ्री वन और बी क्या है फाइफ और एट इस रो से यह कॉलम सिक्स फाइफ सा थर्टी फ़न्टी फोर यह कितना आ गया माइनस टू से टैन और वन से किया तो एट आ गया कितना वैल्यू बचा देखो यह हो गया आपके पास सिक्स और यह हो गया आपके पास माइनस टू अब मुझे बताओ एट्जेंट ओफ ए मल्टिप्लाइब बी इस नॉट इक्वल्स टू जीरो है क्या विल्कुल से जब भी आपके पास डिटर्मिनट ओफ इस जीरो और एट्जेंट ओफ इस इक्वल्स टू जीरो तो उस सांजमारी के चीज़ विल्कुल से तो इस एक्वल्स टू जीरो तो इस एक्वल्स टू